हाय एवरीवन, मैं Shikha Bhardwaj अपने चैनल में आप सभी का वेलकम करती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को क्लिक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, और साथ में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि हर बार आपको मेरी वीडियो के नोटिफिकेशंस मिल जाए।
इजी और crispy shakkar paare. ये shakkar paare बहुत ही क्रिस्पी tasty बनते हैं। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितने क्रिस्पी हैं, देखिए crunchy. तो इजी और tasty shakkar paare बनाने के लिए देखिए मैंने हाफ कप दूध लिया है। दूध मेरा हल्का सा गर्म है, थोड़ा गर्म दूध चाहिए हमें, बहुत गर्म नहीं, हल्का सा। और इसको डाल दिया एक बड़े से बोल में। हाफ कप दूध में मैं डालूंगी हाफ कप चीनी। तो दूध और चीनी हम बराबर लेंगे, हाफ कप। तो हाफ कप दूध और हाफ कप चीनी। अब इसको हम घोलेंगे ताकि चीनी डिज़ोल्व हो जाए, और इसलिए हमने दूध थोड़ा सा वार्म लिया था ताकि चीनी हमारी आराम से डिज़ोल्व हो जाए। अब देखिए हमारी चीनी घुल चुकी है। तो चीनी के घुलने के बाद ही हम इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। अगर पहले ऐड कर देंगे तो हमारी चीनी घुलेगी नहीं। यह है हाफ कप शुद्ध देसी घी। देसी घी को मैंने माइक्रोवेव में हल्का सा मेल्ट कर लिया था। तो मैंने तीनों चीज़ें हाफ हाफ कप ली हैं, हाफ कप चीनी, हाफ कप दूध और हाफ कप देसी घी। और घी से shakarpara बहुत tasty बनते हैं। अब देखिए हाफ कप चीनी, हाफ कप दूध और हाफ कप घी, इन सबको हमने बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब मैं इसमें ऐड करूँगी मैदा। तो मैदा मैं दो कप ऐड करने वाली हूँ। पहले मैंने एक कप लिया है मैदा, और पहले मैं आधी मैदा ऐड करती हूँ और फिर मिक्स करूँगी, फिर बाकी ऐड करूँगी। अगर हम सारी मैदा एक साथ ऐड कर देंगे तो उसमें लम्स पड़ जाते हैं, इसलिए मैं इस तरह ऐड कर रही हूँ। हाफ ऐड कर दी, इसको मिक्स कर लिया मैंने। अब मैं बस बाकी बची हुई मैदा ऐड कर दूँगी। तो एक कप मैदा ऐड कर दी मैंने पूरी, एक कप मैं और लाती हूँ अभी। इसको मिक्स कर लेते हैं पहले, और फिर एक कप मैदा इसमें और ऐड करूँगी मैं। तो हम टोटल दो कप मैदा ऐड करेंगे। तो एक कप मैदा मैंने इसमें ऐड कर दी है, अच्छी तरह मिक्स कर लिया है मैंने। अब मैं इसमें एक कप मैदा और ऐड करूँगी। तो देखिए इसको मैं एक बार में ऐड नहीं करूँगी, आधा ऐड किया मैंने, मिक्स करूँगी फिर बाकी ऐड करूँगी। थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे हम ताकि लम्स ना पड़े हमारी मैदा में। तो देखिए दो कप मैदा ऐड कर दी मैंने, और बस परफेक्ट मेजरमेंट के साथ अगर बनाएंगे तो shakarpara आपके बहुत अच्छे बनेंगे, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। तो बस मेजरमेंट्स पे ध्यान देना ज़रूरी है। अब देखिए मैंने पूरी दो कप मैदा इसमें ऐड कर दी है, मिक्स कर लिया मैंने। और आपको अभी लग रहा होगा ये काफ़ी पतला है, और कैसे बनेंगे shakarpara इससे। तो अब इसको हम रखेंगे रेस्ट करने के लिए कम से कम वन एंड हाफ आवर के लिए, डेढ़ घंटा इसको रखेंगे हम ढक के। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी हमारा आटा बिल्कुल सेट हो जाएगा shakarpara बनाने के लिए। अगर आपके पास मेजरिंग कप्स नहीं है तो अपने घर का आप कोई भी एक कप ले लीजिए, उसी कप से आपको हाफ कप चीनी, हाफ कप घी और हाफ कप दूध लेना है और दो कप मैदा लेनी है फुल भर के। तो बस मेजरमेंट्स का ध्यान रखिए आप, तो आपके shakarpara बहुत अच्छे बनेंगे।
अब इस डो को मैं रेस्ट करने के लिए रखूँगी। तो मैं आपको छू के दिखा रही हूँ, देखिए कितना सॉफ्ट है ये, देखिए बिल्कुल ही सॉफ्ट सा है। देखिए इस तरह उठ रहा है आराम से, ऐसा लग रहा है कि shakarpara कैसे बनेंगे इससे। लेकिन इसको हम रख देंगे रेस्ट करने के लिए तो आटा हमारा बिल्कुल सेट हो जाएगा। तो मैं इसको कम से कम डेढ़ घंटे के लिए, वन एंड हाफ आवर के लिए मैंने इसको ढक कर रख देती हूँ एक साइड पे, और फिर हमको चेक करेंगे। अब डेढ़ घंटे बाद आइए इसे चेक कर लेते हैं खोल के। अब एक से डेढ़ घंटे बाद हम देख रहे हैं अपना आटा, देखिए काफ़ी सेट हो गया आटा हमारा। अब इसको हम हैंडल कर पा रहे हैं, देखिए इस तरह से इसको हल्का सा नीड कर लेंगे हम, देखिए इस तरह से। अब इसे हल्के हाथ से हम देखिए इस तरह मसल लेंगे, बहुत ज़ोर ज़ोर से नहीं करना है, सॉफ्टली करिए। और देखिए आटा कितना सॉफ्ट है हमारा, लेकिन इसको हम हैंडल कर पा रहे हैं अब। बहुत ही सॉफ्ट सा आटा है, ऐसे होना चाहिए। अब इसे बनाते हैं हम shakarpara. अब मैंने उस आटे में से देखिए एक रोल जैसा बना लिया है और मैं इसको तीन पोर्शंस में कट करूँगी। पहले रोल बना लेते हैं इस तरह से और तीन पोर्शंस में कट कर लेते हैं ताकि हमें इजी रहे इसको बेलने में। इस तरह से कट कर देती हूँ। मैंने तीन पोर्शंस में कट कर दिया है इसको। एक पोर्शन लेंगे और इसको हम बेलेंगे और बाकी को मैं उठा कर रख देती हूँ, ढक देंगे ताकि ड्राई ना हो जाए। आटे को मैंने कवर कर दिया ताकि ड्राई ना हो, इसको हम बेलेंगे। अब एक पोर्शन में से हम एक बॉल बनाएंगे। तो देखिए बॉल हमें सॉफ्टली बनानी है, इसको हमें बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना इस तरह से। हल्के हाथ से बॉल बनाएंगे इसकी और इसको बेलेंगे हम फिर। और इसको बेलते हुए हमें कोई सूखा आटा या ऑयल लगाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, इसको इसी तरह से बेलेंगे हम, हल्के हाथ से बेलेंगे। देखिए इस तरह बेला मैंने। अब पलट के इस साइड से बेल दूंगी ताकि दोनों सरफेस इसकी स्मूथ हो जाए। और बेलते समय आपको साइड्स की चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है क्योंकि इसको बाद में कट करना ही है मुझे। देखिए साइड्स की चिंता मत करिएगा बिल्कुल भी, बस इसको बेल लीजिए आप अच्छी तरह से। तो देखिए चकले पे बेलने से फ़ायदा होता है कि आप चकले को घुमा के इस तरह से टर्न करके और फिर बेल सकते हैं, आपको बार बार इसको उठाना नहीं पड़ेगा। देखिए इस तरह से इसको हर तरफ से बढ़ा लीजिए आप बस। और इसको बेलते समय आपको ड्राई आटा या ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बिल्कुल भी। बस इसको इसी तरह से आप बेल लीजिए, आराम से बेल जाता है, बहुत ही, बहुत पतला भी नहीं बहुत मोटा भी नहीं, इस तरह बेल लीजिए। अब इसे आप चाकू से स्क्वायर शेप में या फिर बर्फ़ी की शेप में कट कर सकते हैं, जैसे कि नॉर्मल shakarpara होते हैं। मेरे पास ये स्टार वाला मोल्ड है, मैं इससे कट कर देती हूँ क्योंकि दिवाली है तो अच्छा लगेगा, ज़रा शेप अच्छी होंगी तो देखने में सुंदर लगेंगे shakarpara हमारे। मैं फटाफट ये स्टार वाले मोल्ड से कट कर लेती हूँ। तो या तो इसे आप चाकू से कट कर सकते हैं स्क्वायर शेप में, या फिर आपका कोई बॉटल का ढक्कन हो, ढक्कन से भी कट कर सकते हैं राउंड शेप में। तो मैं अपने ये स्टार्स को निकाल लेती हूँ, बहुत ही ईजिली निकल आएंगे ये। देखिए बिल्कुल रेडी हैं फ्राई करने के लिए।
अब देखिए स्टार्स के बीच में जो एक्स्ट्रा आटा है, इसको मैंने एक तरफ इकट्ठा कर लिया है। इसकी हम बॉल बनाएंगे और दोबारा इसको बेल के हम स्टार्स निकाल लेंगे इसमें से। तो देखिए एक्स्ट्रा आटा मैंने निकाल लिया सारा, एक साथ इकट्ठा कर लिया है, एक तरफ बॉल बन गई और ये हमारे स्टार्स तैयार हो गए हैं। ये देखिए रेडी हैं। अब ऑयल को बहुत हल्का गर्म करेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पे। देखिए मैं डाल रही हूँ, एक चेक करते हैं डाल के। आप देख सकते हैं बहुत ही हल्के बबल्स आ रहे हैं। देखिए हल्के हल्के बबल्स आ रहे हैं एकदम से, यानी कि ऑयल बहुत ही हल्का गर्म है। तो ये रेडी है फ्राई करने के लिए। अब बिल्कुल लो फ्लेम पे हम बाकी स्टार्स को फटाफट डाल देते हैं इसमें। देखिए बहुत ज़रूरी है कि आपको फ्लेम को बिल्कुल भी हाई नहीं करना है, नहीं तो आपके जो स्टार्स हैं, जो shakarpara हैं, फ़ौरन जल जाएंगे, क्योंकि बहुत ही डेलिकेट होते हैं। बिल्कुल हल्की आंच पे सेकिए इन्हें, अंदर तक सिक जाएंगे ये और बहुत क्रिस्पी बनेंगे। और मैंने यहाँ पर राइस ब्रान ऑयल लिया है, आप अपनी पसंद का कोई भी ऑयल ले लीजिए या आप देसी घी में भी फ्राई कर सकते हैं इन्हें। तो देखिए इस तरह से सारे स्टार्स जितने आराम से आ जाएंगे इसमें उतने डालूंगी मैं। और फ्लेम को लगातार लो रखना है हमें इस तरह से। बिल्कुल लो फ्लेम पे हमारे shakarpara सिक रहे हैं, इनको बिल्कुल टच नहीं करेंगे अभी हम। ये तैर के अपने ऊपर आ जाएंगे तो उसके बाद इसको टच करेंगे, अभी टच मत करिएगा। अब देखिए कुछ shakarpara हमारे तैर के ऊपर आ गए हैं, तो अब इनको पलटना स्टार्ट करती हूँ मैं। देखिए फोक से इस तरह से आराम आराम से एक एक shakarpara हम पलट देंगे। तो जब ऊपर तैर के आ जाएंगे उसके बाद ही आप पलटना स्टार्ट कीजिए। अगर पहले कर दोगे आप तो shakarpara हमारे टूट जाएंगे, क्योंकि बहुत डेलिकेट होते हैं ये। और मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ कि आपको फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है, बिल्कुल मंदी आंच पे इसको सेकना है आपको, तो आपके shakarpara बहुत ही क्रिस्पी, बहुत tasty बनेंगे। देखिए आराम से सारे shakarpara पलट दिए मैंने, इनको छोड़ दूंगी इस तरह से कुछ देर और लो फ्लेम पे, और फिर देखते हैं, फिर चेक करते हैं। तो बस देखिए इस तरह से हल्के गर्म ऑयल में मैं इसको उलटते पलटते हुए सेक रही हूँ और जैसे ही गोल्डन होंगे इनको हम बाहर निकाल लेंगे। अब देखिए लो फ्लेम पर इनको मैंने गोल्डन फ्राई कर लिया है। मैंने इनको लाइट गोल्डन फ्राई किया है, क्योंकि फ्राई होने के बाद भी ये डार्क होते रहते हैं, तो इनको लाइट गोल्डन में ही निकाल लीजिए आप ऑयल में से। देखिए इस तरह से लाइट गोल्डन फ्राई करके निकाल लेंगे हम, एकदम क्रिस्पी हैं। ठंडा होने के बाद बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएंगे ये। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। अब देखिए हमने फ्राई कर लिया है अपने स्टार्स को, देखिए हमने प्लेट में निकाल लिया। अब अब बाकी को फ्राई कर लेते हैं इसी तरह से। अब देखिए हल्के गर्म ऑयल में इनको भी फ्राई कर लेंगे हम। आप देखिए कितने कम बबल्स आ रहे हैं, यानी कि हमारा ऑयल बहुत ही हल्का गर्म है। सारे स्टार्स डाल दूंगी मैं, और फ्राई होने के बाद भी ये ब्राउन होते रहते हैं, इसलिए हम इनको लाइट गोल्डन फ्राई करके बाहर निकाल लेंगे। बहुत डार्क नहीं करेंगे ऑयल में इनको, हल्का सा फ्राई करके निकाल लेते हैं बाहर। सेकेंड लॉट भी मैंने फ्राई करके निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कलर कितना लाइट गोल्डन है इनका। इसी तरह से फ्राई करना है हमें, क्योंकि बाद में रखने के बाद भी ये ब्राउन हो जाएंगे। देखिए बहुत ही crispy shakarpara बनके तैयार हो गए हैं। मैं आपको इनकी आवाज़ सुनाती हूँ।
तो बस कुछ बातों का ध्यान रखना है आपको, जो हमने मेजरमेंट्स बताए हैं आपको, उनको बिल्कुल स्ट्रिक्टली फॉलो करना है आपको। दूध, चीनी और घी आपको लेना है हाफ हाफ कप और दो कप मैदा लेना है और मिक्स करने के बाद उसको डेढ़ घंटा रेस्ट करना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारा जो आटा है सेट हो जाएगा। आपको लगे तभी आपका आटा पतला है तो आप एक दो चम्मच मैदा और ऐड कर सकते हैं इसको बाइंड करने के लिए। और सॉफ्ट आटा गूंदिए और लो फ्लेम पर फ्राई करिए। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को, ये इतने टेस्टी होते हैं कि अगर आपने एक खा लिया तो आप रुक नहीं पाएंगे, आपको फिर कई सारे खाने पड़ेंगे। और मैं आपको अभी तोड़ के भी दिखाऊंगी ये कितने क्रंची और क्रिस्पी बने हैं। देखिए तोड़ के देख लेते हैं। देखिए कितने आराम से टूट रहा है, ये देखिए बहुत ही आराम से टूट रहा है, एकदम क्रंची है, एकदम क्रिस्पी, मीठे मीठे, बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स ये। एक बार तो इनको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो बिल्कुल तैयार है दिवाली के लिए star shape shakarpare. आप किसी भी शेप में इसे बनाइए, ये बेहद टेस्टी बनते हैं, बनाने में इजी है क्योंकि आपको शुगर कोट करने की ज़रूरत नहीं है इसको, अंदर ही चीनी है इसमें, एकदम क्रिस्पी है देखिए। तो उम्मीद करती हूँ कि पसंद आए होंगे। मैं फिर मिलूंगी आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।